एक बार सप्ताह में मखाना ऐसे ज़रूर बनाना, क्योंकि ये है आपकी सेहत का ख़जाना। अगर मखाना के सिर्फ हलवा, लड्डू, खीर या मीठा खाकर ही आप बोर हो गए हैं, तब तो ये रेसिपी आपको ज़रूर से बनाकर खानी चाहिए, क्योंकि इसमें शाही स्वाद के साथ साथ आपको सेहत भी फ्री में मिलने वाली है। तो चलिए बिना देर के जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, eatyammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में एक टेबलस्पून देसी घी को गर्म करेंगे। आप चाहें तो घी की जगह पर इसमें तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी से टेस्ट भी अच्छा आएगा और घी भी हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। तो अब जैसे ही घी गर्म होगा, इसमें हम सबसे पहले 10 से 12 काजू को बीच में से अलग करके इसमें फ्राई करेंगे। वैसे आप चाहें तो इसमें बिना काजू डाले भी बना सकते हैं, लेकिन काजू क्या होगा कि एक तो शाही जो टेस्ट होता है वो देगा। तो यहाँ पर काजू को हमें अच्छा सा कलर आने तक फ्राई करके निकाल लेना है। फिर इसके बाद हम लेंगे दो कप फुल मखाना और कढ़ाई में जितना घी बचा हुआ है बस उसी में मखाना को हम भून लेंगे। ये जो मखाना होते हैं इन्हें Lotus Seeds और फॉक्स नट के नाम से इंग्लिश में जाना जाता है और ये ढेर सारे न्यूट्रिशन से भरपूर होते हैं। ज़्यादातर हम इसका हलवा बनाते हैं, खीर बनाते हैं और लड्डू में इनको डालते हैं। लेकिन अगर आपको मीठा इसका नहीं बनाना हो तो ये शाही रेसिपी आप ज़रूर बनाकर खाएँ, क्योंकि इसमें स्वाद और सेहत आपको डबल मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए हमने बस मखाना को अच्छे से कलर आने तक भून लिया है। अब इनको हम निकाल लेते हैं प्लेट पर। फिर इसके बाद कढ़ाई में हम डालेंगे एक टेबलस्पून तेल। इसे अच्छे से गर्म करके इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून जीरा और इसी के साथ साथ थोड़े से हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे। तो उसमें आप देखिए यहाँ पर मैंने दो लौंग लिए हैं, ये डाल देंगे। चार से पाँच काली मिर्च के दाने डाल देंगे। एक आधे इंच जितना दालचीनी का टुकड़ा हम लेंगे, ये डाल देंगे। और फिर इसके साथ साथ दो छोटी वाली जो हरी इलायची होती है वो डाल देंगे। अब लेंगे हम दो से तीन सूखी वाली लाल मिर्च और इनको हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा तोड़ कर डाल देंगे और थोड़ा सा इसको हमें फ्राई करना है और उसके बाद इसमें हमें प्याज ऐड करना है। तो दो स्लाइस किए हुए प्याज हम इसमें डाल देंगे। एक बार पहले इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसमें डालेंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ और एक इंच का अदरक छील कर इस तरह से टुकड़ों में कट करके डाल देंगे। अब इसी के साथ साथ दो हरी मिर्च को या तो काट कर डाल देंगे या ऐसे ही इसमें डाल देंगे। और अब सब चीज़ों को हमें अच्छा सा कलर आने तक पहले इसमें भून लेना है। जब प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च अच्छे से फ्राई हो जाएंगे फिर उसके बाद हमें इसमें टमाटर ऐड करना है। तो टमाटर को हम ऐसे ही रफली मोटे-मोटे टुकड़ों में काट देंगे। तीन से चार टमाटर हम लेंगे, लाल पके हुए टमाटर हमें इसमें ऐड करना है और इनको अच्छे से एक बारी मिला लेंगे। और फिर अब इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे, जिससे कि जो टमाटर है वो अच्छे से इसमें सॉफ्ट हो जाएंगे।
तो इन्हें हम ढक्कन लगाकर पका लेंगे ताकि टमाटर जल्दी से नरम हो जाएंगे। जब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, मैश होने लगे, फिर उसके बाद हमें गैस की आंच को बंद करना है और इसे ठंडा करके पीस लेना है। अब हमें मसालों का एक पेस्ट बनाना है। तो ये मैंने वन एंड हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर लिया है, ज़्यादा तीखी वाली नहीं है ये। और इसके साथ साथ ये हम इसमें दो टीस्पून धनिया का पाउडर डाल देंगे। फिर इसी में हम हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। ये एकदम ही बेसिक मसाले हैं जिन्हें आप चाहें तो अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और खटाई के लिए आप चाहें तो इसमें अमचूर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें अमचूर की जगह पर दही डालने वाली हूँ। तो आप देखिए, ये मैंने वन थर्ड कप दही ली है और ये मैं इसमें डाल रही हूँ और मसालों के साथ इसे अच्छे से हम मिला लेंगे तो एक बहुत अच्छा सा दही मसालों का पेस्ट बन करके तैयार हो जाएगा। अब इसी कढ़ाई में हम फिर से थोड़ा सा तेल और गरम करेंगे और फिर इसमें हम क्या करेंगे कि सबसे पहले डालेंगे दो तेज पत्ते और फिर सीधा ही ये जो मसालों में हमने दही मिलाया है ये पेस्ट इसमें डाल देंगे। गैस की आंच को स्लो पर कर देंगे और एक बार पहले इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जो बोल है उसमें थोड़ा सा पानी डालकर सारा पेस्ट कढ़ाई में डाल देंगे। इस मसाले को अच्छे से भुनेंगे ताकि ये तेल छोड़ देगा और फिर जब इसमें अच्छे से तरी आ जाएगी, फिर हमने टमाटर को पकाने के बाद मिक्सी में अच्छे से इसे पीस लिया है तो ये टमाटर, प्याज, लहसुन वाला जो हमारा प्यूरी है ये डाल देंगे। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे पहले और फिर उसके बाद इसमें हम मटर डालेंगे। तो अगर आपके पास फ्रेश मटर हो तो उनको आप बॉईल करके डाल सकते हैं या फिर आप इसमें फ्रोज़न मटर ऐड कर सकते हैं। मटर से इसमें टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और इसकी लुकिंग भी बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने इसमें मटर डाल दिए हैं, अच्छे से इसे पका लेंगे हम। फिर बस जितनी आपको करी पसंद हो उतना इसमें हम गर्म पानी डालेंगे। आधे से एक कप पानी इसमें डाल सकते हैं, ज़्यादा पतला इसको करने की ज़रूरत नहीं होती है। लिटपटा से ही ये सब्ज़ी बनकर के तैयार होगी। तो इसे पानी डालने के बाद हम अच्छे से मिलाएंगे और जब ये उबलने लगेगी तब हम इसमें डाल देंगे हमारे घी में भुने हुए फूल मखाना। इसी के साथ साथ जो घी में हमने काजू फ्राई किए हैं वो डाल देंगे और अच्छे से ग्रेवी में इसे मिक्स कर लेंगे। अब अपने स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे। टमाटर को भूनते टाइम भी हमने हाफ टी स्पून नमक डाला हुआ है, तो उसी को ध्यान में रखकर जितनी ज़रूरत होगी उतना ही नमक हमें इसमें ऐड करना है। फिर ये एक टीस्पून कसूरी मेथी मैंने ली है, ये हम इसमें डालेंगे। अब इसके बाद बस हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और क्योंकि मखाना हल्के फुल्के से होते हैं तो जैसे ही हम इसको गर्म ग्रेवी में डालते हैं ये अच्छे से नरम होने लगते हैं और ग्रेवी को अब्जॉर्ब करने लगते हैं। तो ज़्यादा हमें मखाना को ग्रेवी में पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस फटाफट से ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इस गर्मा गर्म टेस्टी शाही टाइप की Makhana sabji को हम सर्व करेंगे।
तो मखाना की ये सब्जी जितनी ज़्यादा टेस्टी है उतनी ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो सप्ताह में एक बार तो आप इसे ज़रूर से बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए, सबको ये बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी के साथ साथ आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे तो उसके लिए बस हमारे चैनल eatyammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this makhana ki sabji and thanks for watching Eat Yammiecious.